नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ANM 9212 भर्ती में। कुछ लोग ऐसे हैं जो कि नहीं चाहते हैं कि आपकी भर्ती पूरी हो। जब भी प्रयास किया जाता है, जनता दर्शन कार्यक्रम हो या फिर मुख्यमंत्री जी को ज्ञापन देना हो, यानी जहां से आपकी भर्ती शुरू हो सकती है, ऐसे मुहिम में कभी साथ नहीं देते हैं ये लोग। और 20 मार्च को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है। कितना दिन बचा है? 4-5 दिन का समय बचा है। 20 मार्च का डेट अगर छोड़ दीजिए तो अब इसी में धरना देना है तो ये करना है, यानी सब कुछ अच्छा चल रहा है आपकी भर्ती में। और 20 मार्च के बाद अगर सब कुछ ठीक रहा, हम सभी अपने इष्ट देव से प्रार्थना करेंगे, हमेशा करते हैं और हम हमेशा आप सभी के लिए प्रार्थना करते हैं कि आप सभी बहनों को कितनी जल्दी नियुक्ति पत्र मिल जाए, आप सभी से ज़्यादा खुशी हमें होगी। और सब कुछ ठीक चल रहा है, 20 मार्च के बाद जल्दी नियुक्ति पत्र मिलने की पूरी उम्मीद है। मुख्यमंत्री जी के ऊपर पूरा भरोसा है। कोर्ट वाले प्रकरण कुछ ऐसे आ गए जिसकी वजह से देरी हुई। नियुक्ति पत्र बीच में भी पहले भी बांटे जा सकते थे, मुख्यमंत्री जी ने नहीं बांटा, इसलिए बहनें नाराज़ हैं उनसे, नाराज़गी है उनसे। प्रदेश की मुखिया है, उनके ऊपर भरोसा भी है, भर्ती का विज्ञापन उन्होंने निकाला है, वही भर्ती पूरी भी करेंगे। लेकिन हमें कहीं से भी सरकार के सिस्टम के खिलाफ नहीं जाना है। वीडियो को पूरा कंप्लीट सुनिएगा आप। एक देखिए, 69,000 शिक्षक भर्ती वाला जो प्रकरण था, इससे आपकी भर्ती सही से कोई लेना देना नहीं है। यहाँ पर एक मिनिमम क्वालिफाइड मार्क्स रखा गया था, 60 और 65%, 90 और 97 अंक, 150 अंक का पेपर हुआ था। वहाँ पर एमआरसी और ओवरलैपिंग का प्रकरण है। उसके पहले एक भर्ती हुई थी 68,500 शिक्षक भर्ती, दूर दूर के ज़िले मिल गए थे, उसमें जिला आवंटन, जिला प्रेफरे-, जिला प्रेफरेंस भी लिया गया था, दूर दूर के ज़िले मिल गए थे। फिर बाद में कोर्ट का आदेश था कि आप एमआरसी रूल लागू करिए। एमआरसी में ये रूल था कि जो आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थी हों, भले ही वे अनारक्षित में जा रहे हों, लेकिन अगर उन्हें अपना जिला देना पड़े तो उन्हें अपना जिला देने की कोशिश करें, भले ही उनको अपनी कैटेगरी में ही क्यों न समायोजित करना पड़े। बाद में फिर उसमें मामला चलता रहा कि उसमें कुछ और अभ्यर्थियों का सिलेक्शन होना चाहिए था आरक्षित वर्ग के। सामान्य वर्ग के अभ्यर्थी थे, उनका कहना था कि उनको आप दो-दो बार आप आरक्षण का लाभ दे रहे हैं। एक बार लाभ ऐसे मिला कि जो आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थी थे उनके लिए पासिंग मार्क कम रखा गया था। फिर जब दोबारा से मेरिट बनती है तो वहाँ पर भी वो ओवरलैप करते हैं। तो ये सारे उसमें चीज़ें थी और उसमें single bench high court Lucknow bench से ही वो फैसला सुनाया गया है कि जो 69,000 शिक्षक भर्ती की मूल चयन सूची है उसको रिविजिट करना है, उसको ठीक करना है। तो उस भर्ती से आपकी भर्ती का कोई मैटर नहीं। हमने एक पोस्ट भी कर दिया था सुबह ही, जो न्यूज़पेपर की कटिंग थी उसके साथ में, ताकि आप लोग परेशान ना हो। अगर आपको विस्तार से जानना हो तो आपको विस्तार से भी हम इसके ऊपर जानकारी दे देंगे, लेकिन आपके भर्ती से कोई मतलब नहीं है, इसलिए हमने इसके ऊपर कोई भी वीडियो नहीं बनाया। हालांकि कुछ लोग, कुछ, कुछ लोगों का मैसेज आया था व्हाट्सएप पर कि इस पर आप एक जानकारी दे दीजिए।
तो उम्मीद करते हैं कि इतनी इन्फॉर्मेशन से आप सभी को कुछ तो चीज़ें क्लियर हुई होंगी कि उस भर्ती से आपकी भर्ती का कोई मतलब नहीं है और आपकी भर्ती में एक भी बहन का नियुक्ति पत्र नहीं रुकेगा 277 में। ये बातें मैं उसी दिन से कह रहा हूँ। हालांकि आप लोग पहले शुरू शुरू में आपको कभी-कभी लगता है कि नहीं, हम 277 के चक्कर में ऐसा ना हो कि ज़्यादा नियुक्ति पत्र डिले हो जाए, तो हम 277 के लिए क्यों कह रहे हैं, क्योंकि उस समय भी चीज़ें वही थी, अभी भी चीज़ें वही हैं। मैं केवल अनुमान से कुछ भी आपको कभी जानकारी नहीं देता हूँ, जो चीज़ें होती है वही चीज़ें आपको बताना चाहता हूँ। और आप सभी से हमेशा एक निवेदन करता हूँ कि आप लोग थोड़ा सा जागरूक रहिए। आपकी ही भर्ती नहीं, अभी हम जिस भर्ती के बारे में बता रहे थे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती, उसी भर्ती में कुछ लोगों ने ही उसमें जो कोर्ट के शादी करा करके फिर उसी में एक उनका वो चल चल जाता है ना, एक कह लीजिए व्यापार बिजनेस, जो भी आप समझ लीजिए कि उस तरह से उनके इनकम का सोर्स बन जाता है। और कितना पैसा कमा लेते हैं शायद आप कल्पना भी ना कर पाएँ। शायद एक पचास साठ हज़ार रुपये पर मंथ कमाने वाले जो पूरे नौकरी के दौरान ना कमा पाए, वो लोग साल दो साल में कमा लेते हैं, साल दो साल में। तो वही चीज़ें आपकी भर्ती में भी, मैं देखिए किसी के लिए नहीं कह रहा हूँ, बस आप लोग जागरूक रहिए। इतनी सी बातें बस अगर आप लोग समझ पाए तो ठीक है, क्योंकि आप लोग भरोसा कर लेंगे किसी के ऊपर भी तुरंत, क्योंकि ये कई लोगों के द्वारा आप सुने होंगे कि आपकी भर्ती के लिए हम प्रयास कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। असल में प्रयास कौन कर रहा है? आप सब प्रयास कर रहे हैं। और दो दो परीक्षाएं किसने पास की? आप लोगों ने पास की। हम केवल एक माध्यम है आप सभी के लिए कि जानकारी आप सभी को सही दे पाएँ। और जब आपकी भर्ती प्रक्रिया शुरू हुई थी उसके पहले भी वही सब चीज़ें चल रही थी और अभी भी वही सब चीज़ें हैं। आपकी भर्ती का नोटिफिकेशन आने के पहले से जो है आपकी भर्ती में कुछ ना कुछ इसी तरह की चीज़ें जो है चल रही हैं लगातार। अब यहाँ पर भर्ती एकदम बिल्कुल पूरी होने जा रही थी लेकिन नहीं हो सकी, फिर कोर्ट वाले प्रकरण इसमें आ गए। 9 जनवरी की बात जब कोर्ट ऑर्डर आ गया था आपकी भर्ती पूरी करने के लिए, उस समय कोई साथ नहीं आता था। जो अभी लोग साथ, जो भी लोग कह रहे हैं कि नहीं हमें धरना प्रदर्शन करना चाहिए, सरकार के खिलाफ हमें ये करना चाहिए, ऐसा करना चाहिए, उस समय जब हम एकजुट होकर के वहाँ पर मुख्यमंत्री जी से मांग कर सकते थे कि सर जल्द से जल्द नियुक्ति पत्र वितरण की डेट दे दीजिए, उस समय ऐसा होता ही नहीं था। उस समय तो बस केवल एक डेट को ही बता दी जाती थी, उसी को लेकर के चीज़ें रोज़ होती थी कि 20 तारीख को मिल जाएगा तो 22 को मिल जाएगा, 23 को मिल जाएगा, आप सभी को याद होगा। इस तरह से चीज़ें बताई जाती थी और जानबूझ करके, ताकि आप लोग बिल्कुल प्रयास न करें। और देखिए क्या हुआ आखिर अंत में, हमने उस समय आप लोगों से कितनी बार निवेदन किया कि हमें कोशिश करने की आवश्यकता है, और अभी भी आप सभी से हम निवेदन कर रहे हैं कि हमें हर दिन कोशिश करने की आवश्यकता है। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री जी नाराज़ हो जाएंगे, हम लोग ऐसा कर क्या रहे हैं? हम लोग निवेदन नहीं कर सकते अपने प्रदेश के मुखिया जी से, हम उनका आशीर्वाद लेने के लिए जा रहे हैं, वो क्यों भला नाराज़ होंगे? अपनी बात रखने के लिए कुछ बहनें अगर गोरखपुर में जनता दर्शन कार्यक्रम में हफ्ते में एक बार चली जाती हैं, फिर किसी अन्य जिले में कार्यक्रम होता है जैसे मुरादाबाद में है, कोई एक जगह और कार्यक्रम अभी आपको दिखाएंगे भी आगे हम, 15 को भी कार्यक्रम है, वहाँ पर चले जाएंगे हम, उससे मुख्यमंत्री जी कभी नाराज़ नहीं होंगे। मुख्यमंत्री जी नाराज़ तब होते हैं जब धरना प्रदर्शन सरकार के खिलाफ, सिस्टम के खिलाफ हम होते हैं, तब वो नाराज़ होते हैं। कोई भी गवर्नमेंट हो, अगर हम उनके खिलाफ जाएंगे तो नाराज़ होंगे।
और उसमें नुकसान किसका होगा? आपका नुकसान होगा। 20 मार्च को सुप्रीम कोर्ट में होने वाली सुनवाई में आयोग की तरफ से जवाब को लेकर के उनकी पूरी तैयारी है और कोई भी विधिक दिक्कतें ना आए, इसीलिए सभी बहनों को एक साथ नियुक्ति पत्र वितरण हो, इसके लिए शुरू से कोशिश चल रही है। बाकी हम तो चाह रहे थे कि शेष बहनों को भी मिल जाए, एक बार प्रोसेस तो शुरू हो, लेकिन वैसी चीज़ें संभव नहीं हो पा रही थी, इसीलिए हम आपको पहले भी कह रहे थे कि अभी संभव नहीं लग रहा है, इसीलिए। लेकिन अगर आप में से कुछ लोगों को ऐसा लगा हो कि हम क्यों विरोध कर रहे हैं, विरोध नहीं कर रहे थे हम कभी भी कि 6912 को, हम तो कह रहे थे कि कम से कम उतने ही बहनों को पहले मिलना तो स्टार्ट हो जाए, 20 मार्च के बाद 277 बहनों को भी मिल जाए। लेकिन शासन की, आयोग की, सबकी अपनी वही कोशिश है कि सबको मिले, किसी का नियुक्ति पत्र रोकना ना पड़े। आगे की भर्तियाँ हैं उसमें कोई नई नियमावली लागू हो, वो बात की बात है। आपकी भर्ती जिस नियमावली के तहत पूरी हुई है उसी नियमावली के तहत आपकी भर्ती आगे की प्रक्रिया भी कंप्लीट होगी। माननीय न्यायालय के पास फैसला गया, अ, मामला गया, अभी सरकार को अपना पक्ष रखना है, पैरवी करनी है, तो वहाँ पे जो कुछ भी वो चीज़ें होल्ड के लिए आई थी कुछ समय के लिए है, कोई परमानेंट होल्ड नहीं किया गया है, ना ही सीटें रिजेक्ट हुई हैं। और प्रयास हमें हर दिन करना है, 15 को भी प्रयास करेंगे हम, 16 को भी जहां मुख्यमंत्री जी रहेंगे वहां पर कुछ बहनें जाकर के ज्ञापन देंगी शांतिपूर्वक तरीके से, ठीक है, यही कार्य करना है। बाकी कहीं पर कुछ मत ध्यान दीजिए, अफवाहों पर, भ्रामक खबरों पर कुछ मत ध्यान दीजिए। आप सभी, आप सभी की भर्ती अब पूरी होने के कगार पर है, 20 मार्च को सुनवाई होने जा रही है, सब कुछ अच्छा चल रहा है आपकी भर्ती में और सब कुछ अच्छा ही आगे भी होना चाहिए और होगा। हमें आप सभी की मेहनत पर, हमें सभी के अपने अपने इष्ट देव, सब लोग प्रार्थना करते हैं, हमें अपने ईश्वर पर, भगवान पर भी भरोसा है, मुख्यमंत्री जी पर भरोसा है। 17 तारीख को मुरादाबाद वाले कार्यक्रम में जो भी बहनें आसपास की ज़िले के हों, सब लोग अभी से टीम बना लीजिए, लगभग 50 के आसपास कम से कम आपकी संख्या हो जाए। और जो बहनें, देखिए किसी बहन की ऐसी स्थिति हो सकती है कि आप सक्षम न हो जाने में, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो बहनें जा सकती हैं और अभिभावकों से विशेष आग्रह है कि आप लोग ज़रूर साथ दीजिए जितना अधिक से अधिक संख्या में हो सके। उस, उस मुहिम को भी सफल बनाएंगे। और उसके पहले 15 तारीख को भी है मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम, जिस दिन भी मुख्यमंत्री जी के कार्यक्रम का पता चलेगा उस दिन को लेकर के हम आपको बताते रहेंगे और उस दिन मुख्यमंत्री जी से ही हम लोग प्रत्यक्ष मिल करके बार बार अपनी बात रखने का निवेदन हम लोग करते रहेंगे, रखने का प्रयास करते रहेंगे अपनी बात। 15 को भी मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम है और वो शेड्यूल मिल नहीं पा रहा अभी हमारे पास था लेकिन मिल नहीं पा रहा अभी, शायद मोबाइल में सेव नहीं हो पाया था, तो हम बहुत जल्दी उसकी सूचना आप सभी को दे देंगे, आज ही दे देंगे। अभी ये वीडियो अपलोड कर रहे हैं, इसी के जस्ट बाद हम आधे घंटे के बाद हम कम्युनिटी पोस्ट पर हम ऐसे ही शेयर कर देंगे और ग्रुप में भी वो इमेज हम शेयर कर देंगे जो 15 तारीख को मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम है। और जिस ज़िले में है उस ज़िले की बहनें, स्थानीय बहनें, आसपास की बहनें, ज़रूर आप उस मुहिम, अपने उस कोशिश में आप सभी लोग साथ दीजिए और अपने प्रयास को हमें अनवरत इसी प्रकार से करते रहना है 20 मार्च तक के लिए। बस मैं 20 मार्च तक के लिए आप सभी से कह रहा हूँ, 20 मार्च तक के लिए हमें पूरा नैतिक दबाव बनाना है माननीय आयोग के ऊपर भी। और देखिए आज एक भैया जाने वाले थे, हमने वो जानकारी भी आप सभी को कल दी थी आयोग में, उनका कोई मैसेज आया नहीं हमारे पास, जानकारी मिले कि हम आप सभी को बता देंगे। जो बहनें लखनऊ की हों, जो बहनें लखनऊ की हों, आप आयोग के सचिव सर से कभी भी आप जाकर के मिल सकती हैं। निवेदन करना है कि सर जो कोर्ट में पैरवी करनी है उसकी पूरी तैयारी, पूरी पैरवी इस प्रकार से हो कि हम सभी का भला हो जाए, सभी बहनों को नियुक्ति पत्र मिल जाए 20 मार्च के तुरंत बाद। बस यही निवेदन करना है उनसे। तो जो बहनें लखनऊ की हों, आप सभी आयोग के सचिव सर से भी मिल लीजिए एक बार, कल की डेट में जाकर के मिल लीजिए, आप परसों की डेट में जाकर के मिल लीजिए, जब आपको उचित लगे एक बार आप सभी जाकर के मिल लीजिए। शेष मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम जिन जिलों में होता है उन जिलों की बहनें लगातार जो है पहले से आप तैयार रहें, जैसे ही आपको सूचना मिले तो उस दिन हमें एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे का समय निकाल करके पूरा प्रयास करना है, शांतिपूर्वक तरीके से ज्ञापन देते रहना है। और जो आप चाहते हैं कि आपकी भर्ती पूरी ना हो, ऐसे लोगों से आप दूर रहिए, जागरूक रहिए, सतर्क रहिए और हो सके तो ऐसे लोगों की बिल्कुल भी आप जितना हो सके दूरी बना लें। कि कितने मेहनत से एक रोज़गार मिलता है, सरकारी रोज़गार आज की डेट में, वो आप लोग जानते हैं, जिनको मिला है वो जानते हैं, जिनको नहीं मिला है तो वो क्या जानेंगे। जिनको मिला है कितने मेहनत से मिला है आपको, कितने मेहनत से हमें मिला है, कितने मेहनत से किसी जिन, जिनको मिलता होगा आप उनसे पूछिए कितना मेहनत करना पड़ता है, कितने त्याग करने पड़ते हैं, कितना समय उसमें देना होता है, कितनी तपस्या के बाद उसमें भी मेहनत तो बहुत लोग करते हैं, लेकिन क्या सब लोग सफल हो पाते नहीं हो पाते हैं। तो जिनके पास कोई इस तरह का सरकारी रोज़गार है नहीं, तो इसी तरह से वो शॉर्टकट तरीका अपनाते हैं, इसी तरह से कि मैटर को किस प्रकार से फंसाया जाए, किस प्रकार से शॉर्टकट तरीके से, तो ऐसे लोगों से दूरी बना करके रखें। धन्यवाद।